गर्मियों के मौसम में नकसीर की समस्या दोस्तों किसी किसी को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। गर्मियों के मौसम में शरीर में गर्मी ज़्यादा होने के कारण इस तरह की समस्या आ जाती है। तो इसमें क्या होता है कि नाक से जो है अचानक से ब्लड निकलने लगता है दोस्तों, और वो इतना ज़्यादा निकलता है कि हम घबरा जाते हैं, ये क्या हो गया है। एकदम से बहुत ज़्यादा ब्लड निकलता है और उसको देख के हर कोई घबरा जाता है हम क्या दोस्तों। तो आज मैं आपको ऐसा नुस्खा बता रही हूँ, अगर किसी को गर्मियों के मौसम में इस तरह की समस्या आती है ना, तो आप जो है ना ये नुस्खा आजमा कर तुरंत राहत पा सकते हो। क्योंकि जब भी नकसीर आती है तो एकदम से जो ब्लड का बहाव होता है ना, एकदम से नाक में से जैसे धार के जैसे तुरली बन जाती है दोस्तों, और एकदम बहुत ज़्यादा ब्लड गिरने लगता है। तो तुरंत ही आप इस नुस्खे को आजमा कर जो है इस समस्या से छुटकारा पा सकते हो। तो कुछ टिप्स भी बताऊंगी आपको और इसमें मैं नुस्खा भी बताऊंगी जिससे आपको तुरंत फ़ायदा मिलेगा। जो नकसीर आई है वो एकदम से बंद हो जाती है। इस वीडियो में मैं आपको दो नुस्खे बताने वाली हूँ। एक तो आप बनाकर डाल लेना और तुरंत ही आपको जो है नकसीर में फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। दूसरा, आप इसे कुछ दिन आजमा कर, और जिनको बार बार ये समस्या होती है ना गर्मियों के मौसम में, वो बिल्कुल जड़ से इस समस्या को ठीक कर सकती हैं। दोनों ही नुस्खे ऐसे रहेंगे घर की चीज़ों से और एकदम फ़ायदेमंद चीज़ों से बनकर तैयार होंगे दोस्तों, जो आपके शरीर में हर तरह से फ़ायदा करेंगे लेने के बाद में। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, हम ये नुस्खा ऐसा बताएंगे कि आपको डालने के बाद में तुरंत दो मिनट में ही फ़ायदा मिल जाएगा। तो इसके लिए हमें धनिया ले लेना है दोस्तों। धनिया जो होता है सभी सब्जी में इस्तेमाल करते हैं। हरा धनिया आपको लेना है। हरा धनिया कितना लेना है आपको, थोड़ा सा हरा धनिया लगेगा, बहुत ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल आप जैसे मुट्ठी भर से भी कम लेना। धनिया लेने के बाद में धनिया को अच्छे से धोकर साफ करना है, एकदम बिल्कुल साफ सुथरा आपको कर लेना है। तीन चार बार पानी से धोना, इसके ऊपर जितनी भी धूल मिट्टी है वो हटा देना, क्योंकि ये जो नुस्खा है ना हम नाक में डालने के लिए तैयार कर रहे हैं, तो इसमें जो है धूल मिट्टी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि किसी किसी को ऑलरेडी जो है ना धूल मिट्टी की एलर्जी वगैरह, जुकाम की शिकायत, इस तरह की समस्या रहती है, तो उनको धूल मिट्टी बिल्कुल नहीं जानी चाहिए इसके साथ में। और सभी को इसे धोकर ही इस्तेमाल करना है, क्योंकि इसके ऊपर बारीक बारीक मच्छर के जैसे आप देखेंगे कुछ ब्लैक ब्लैक कीड़े भी मिलते हैं, तो सब हटा देने हैं आपको पानी से धोकर। उसके बाद में आप जो है ये धनिया पीस कर लेना। धनिया के साथ में आपको दूसरी चीज़ जो है ना दोस्तों, तुलसी लेनी है। यहाँ पे आप जो है ना हरी वाली तुलसी, जो रामा तुलसी होती है ना, उसका इस्तेमाल करना। इसकी तासीर ठंडी होती है, ये ठंडक देती है। तो आपको अगर रामा तुलसी मिलती है ना तो रामा तुलसी का ही इस्तेमाल करिए, अगर नहीं है तो श्यामा भी डाल सकते हो, तुलसी के फ़ायदे तो उससे भी मिलेंगे आपको। लेकिन गर्मियों के मौसम में बेस्ट है इस्तेमाल करने के लिए रामा तुलसी।
तुलसी को भी आपको धो के साफ करके और उसके बाद में जो है इस्तेमाल करना है। दोनों चीज़ों को चार पांच पत्ती तुलसी की ले लेना और थोड़ा सा धनिया ले लेना, अंदाजे से एक चम्मच के जितना पेस्ट बने इतना धनिया बस। इसको आप अच्छे से पीस कर लेना और फिर इसका रस निकाल लेना। धनिए में अच्छे से रस निकल कर आता है। इसको आप पीसने के बाद में किसी कपड़ा लेना कॉटन का और उसमें से अच्छे से दबाकर निचोड़ लेना और फिर इसका आप जो रस मिलेगा ना पाँच सात दस बूंद, उसको रख लेना और उसकी दो दो बूंद आपको नाक में डालनी है पाँच पाँच मिनट के अंतराल में। आप डालेंगे ना पहली बार तभी आपको पूरा पूरा फ़ायदा इससे मिल जाएगा। ध्यान ये रखना है आपको रस थोड़ा सा ही निकालना है, ताज़ा ही इसका इस्तेमाल करना है। पाँच दस मिनट के अंतराल में आप एक से दो बार इसे डाल सकते हो। उसके बाद में जब आप दूसरे दिन इसको डालना चाहते हैं तो आप जो है ना ताज़ा बना कर लेना और फिर इसको डालना। दो तीन दिन आपको मैं इसलिए बोल रही हूँ दोस्तों, नकसीर का सबसे आम जो कारण होता है ना आने का, वो होता है शुष्क हवा। गर्म कम नमी वाली जो जलवायु या गर्म इंडोर हवा होती है ना शुष्क एकदम, उसके कारण हमें नकसीर आती है। आपने देखा होगा नाक की जो है ना अंदर की नाजुक झिल्ली होती है तो वो सूख जाती है और पपड़ीदार सी उसके ऊपर से पपड़ी सी निकलती है, वो चिर सी जाती है, उसमें से ब्लड आने लगता है। या फिर किसी किसी को ज़्यादा गर्मी शरीर में बढ़ जाती है ना तो एकदम से बहुत ज़्यादा नकसीर आने लगती है। तो इसलिए आप इस नुस्खे को ज़्यादा नकसीर आ रही है ना उस समय आप एक बार डालेंगे तो ही रुक जाएगी, लेकिन अगर नाक में से रेड कलर की पपड़ी आ रही है, नाक साफ करते समय खून आ रहा है, तो इस नुस्खे को तीन चार दिन आप आजमा सकते हो। इसके साथ साथ आपको एक नुस्खा और लेना है, ये खाने के लिए इस्तेमाल करना है। जैसे ज़्यादा गर्मियों के कारण ये समस्या होती है ना, तो आपके पेट को भी थोड़ी सी ठंडक चाहिए जिससे कि आपका शरीर सही रहे। तो उसके लिए आप क्या करना, जैसे खीरा वगैरह आप सैलेड में सैलेड में रोज़ाना खाते होंगे तो खाना भी चाहिए। गर्मियों के मौसम में ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है आपकी सेहत के लिए, आपके पेट को ठंडक देता है, पानी की कमी को पूरी करता है दोस्तों। जितना भी पसीना दिन भर में बहता है ना, तो इनसे हम जैसे तरबूज खाते हैं गर्मियों के मौसम में, खीरा वगैरह खाते हैं, लेमन का जो हम ड्रिंक बना कर लेते हैं, या फिर हम जैसे अल्कलाइन जो वाटर होता है वो बना कर लेते हैं, तो इनसे जो है ना आपके शरीर में पानी की पूर्ति होती है, शरीर में पानी की कमी नहीं होती है। तो आपको ये ज़रूर लेना चाहिए। तो इसके लिए खीरा जो सैलेड में आप खाते हैं ना वो खाते रहें, लेकिन एक ये ड्रिंक बनाकर लेना शुरू कर दें। आप एक खीरा ले लें, उसका छिलका हटाकर आप उसको ग्राइंडर जार में डालकर अच्छे से उसको जितना हो सके ना बारीक पीस ले, यानी कि ये समझिए कि इसका जूस बनाना है हमें। खीरा होता है, इसको छानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये अच्छे से आप वैसे भी खाते ही हैं, तो इसको आप छाने नहीं, बनाने के बाद में जूस जब बना लेंगे इसका, इसको ऐसे ही गिलास में डाल लें। इसके साथ आप थोड़ा सा तरबूज ले सकते हो, आप गाजर ले सकते हो और एक नींबू आपको लेना है।
इस तरीके से आप इस ड्रिंक को बनाकर रोज़ाना एक बार दिन में लेना शुरू कर दें। जिनको बार बार नकसीर आती है ना गर्मियों के मौसम में, जिनको नकसीर की समस्या है, महीने भर आजमा लेना आप, एकदम जड़ से ठीक हो जाएगी। आगे भी चल के आपको नकसीर नहीं आने वाली। और जब भी आपको लगता है ना इस तरह की समस्या हो रही है, क्योंकि पानी की कमी के कारण हम धूप में निकलते हैं ना, तो उससे हमारे शरीर में भी गर्मी बढ़ती है और पानी की भी कमी हो जाती है, जिससे हमारी जो ये नकसीर की समस्या है ना, ये बहुत जल्दी जल्दी हमें परेशान करने लग जाती है, क्योंकि हम काम से बाहर जाते हैं तो जितना हम घर में रह के पानी पी लेते हैं उतना नहीं पीने में आता है जितना हमारी बॉडी को चाहिए। तो बॉडी के जो शुष्क पड़ जाती है ना दोस्तों, तो उसकी पूर्ति करनी ज़रूरी होती है। जैसे आप ये ड्रिंक बनाएंगे, जैसे मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ, नकसीर जिनको बार बार आती है ना, ज़्यादा परेशान करती है, उनको इस ड्रिंक में थोड़े से पालक के पत्ते भी डाल लेने हैं, क्योंकि नकसीर ज़्यादा आती है तो शरीर में खून की कमी भी हो जाती है, कमजोरी आ जाती है दोस्तों। तो आपको अगर बार बार ये समस्या हो रही है ना, तो आप जो है इसमें जो ड्रिंक बनाएंगे खीरे का, वाटरमेलन का, साथ में नींबू डालेंगे, थोड़ी सी पालक डालेंगे आप, तो उसमें जो है ना आपको पालक मिला लेनी है थोड़ी सी, और फिर आपको ये ड्रिंक बनाकर महीने भर ले लेना। आपके शरीर की कमजोरी भी दूर होगी, पानी की कमी की पूर्ति हो जाती है और नकसीर की समस्या तो एकदम जड़ से ठीक होती है। आप आजमा कर देख सकते हो, बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। और जो नाक में डालने वाला नुस्खा बताया है मैंने तुलसी और धनिया के साथ में, ये आपको तीन से चार दिन ही करना है, उसके बाद में बंद कर देना है। इन नुस्खों के साथ साथ आप जो है ना पानी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा लिया करें और गर्मी के मौसम में जिनको नकसीर की समस्या है उनको गर्म चीज़ों के सेवन से बचना चाहिए, जैसे गर्म तासीर वाली चीज़ें होती है ना उनसे, तो आपको ये समस्या जो है जड़ से ठीक भी हो जाएगी और बार बार परेशान नहीं करेगी दोस्तों। अगर आपको मेरे नुस्खे पसंद आते हैं ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और शेयर करते हैं तो ये दूसरों को भी काम आता है दोस्तों। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।